मेरा नाम दिव्या है। मैं अपने माता पिता के साथ एक छोटे से गांव में रहती थी और मेरा बचपन एक डरावने सपने के जैसा था। मेरी किस्मत ने मेरे साथ एक ऐसा खेल खेला कि मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के बाद भी अपने अतीत को नहीं बदल सकती थी। मेरे माता पिता कभी नहीं चाहते थे कि मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाए और मैं अपने ही घर में कैद बनकर रह जाऊं। इसीलिए मेरी माँ ने मुझे सब लोगों से छुपाकर नाना नानी के घर भेज दिया था। वे दोनों अकेले ही रहते थे, इसीलिए मेरे नाना नानी मुझे प्यार से रखते थे। मुझे पढ़ाया लिखाया और अपने पैरों पर खड़ा कर दिया। अब मैं शहर में ही कंपनी में जॉब कर रही थी। मैं बहुत कम बोलती थी। मुझे लोगों से ज़्यादा घुलना मिलना पसंद नहीं था। मैं सुबह को अपनी जॉब के लिए जाती और शाम को घर वापस आ जाती। सब ठीक ठाक चल रहा था, पर मेरे अतीत की याद आती तो मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक जाती। लेकिन नाना नानी के प्यार ने मुझे अपने अतीत को भूलने में काफ़ी मदद की। अब मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने लगी थी। एक दिन हमारी कंपनी में एक नया मैनेजर आया। उनका नाम निखिल था। वो बहुत ज़्यादा हैंडसम और स्मार्ट था। ऑफिस की सारी लड़कियां उसे आगे पीछे घूमती रहती, लेकिन वो किसी पे नज़र उठाकर नहीं देखता। काम के सिलसिले में मेरा काफ़ी बार उसके कैबिन में आना जाना होता। धीरे धीरे निखिल अब मुझ पर बहुत भरोसा करने लगे थे, क्योंकि मैं अपना काम बहुत ईमानदारी और मेहनत से करती थी। देखते ही देखते हम काफ़ी अच्छे दोस्त बन गए थे। मैं मन ही मन उनसे प्यार करने लगी थी, पर जैसे ही मुझे अपने अतीत की याद आती मैं डर जाती थी। मैं अपनी नानी से हर बात शेयर करती थी। उनके अलावा मेरा कोई और नहीं था, इसीलिए वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त थी। जब मैं उन्हें सब कुछ बताया तो वो मुझे समझाने लगी, अब तुम्हारी ज़िंदगी यही है, तुम अपने अतीत को भूल जाओ और अपने जीवन में आगे बढ़ो। लेकिन मेरे कदम डगमगा रहे थे, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। इसी तरह दिन गुजर रहे थे। एक दिन निखिल ने अपने प्यार का इजहार किया। एक तरफ मुझे खुशी हो रही थी कि जैसे मैंने सोचा था वैसा ही हो रहा था, लेकिन निखिल भी मुझे पसंद करते थे और दूसरी तरफ मुझे अपने अतीत का डर भी था। मैंने उन्हें कोई जवाब नहीं दिया। मैं अपने अतीत के कारण डरी हुई थी। मुझे परेशान देख नानी ने पूछा, दिव्या क्या हुआ है, तुम कुछ दिनों से परेशान लग रही हो। मैंने उन्हें बताया कि निखिल ने मुझे शादी के लिए प्रपोज़ किया है, तो वो हंसने लगी और कहने लगी कि इतनी सी बात है तो तुम घबरा क्यों रही हो। मैंने अपनी लड़खड़ाती हुई ज़बान से कहा, आपको तो पता है कि मैं शादी कैसे। उन्होंने मेरी बात बीच में ही काट दी और कहने लगी, भगवान ने तुम्हारी किस्मत खोल दी है, इतने अच्छे लड़के का रिश्ता तुम्हारे पास आया है और तुम इतना सोच रही हो। मैं तुम्हारे नाना से बात करूंगी, वो ज़रूर इस रिश्ते के लिए मान जाएंगे। ये कहकर वो वहाँ से चली गई। लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। एक तरफ तो मैं इस बात का इंतज़ार कर रही थी कि निखिल भी मुझे पसंद करता हो, और अब जब सब कुछ मेरी सोच के अनुसार हो रहा था तो मेरा दिल मानने को तैयार ही नहीं था। कुछ दिनों बाद निखिल मेरा हाथ मांगने मेरे घर पर आए।
उन्होंने खुद नाना से हमारी शादी की बात की। कहने लगे कि मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि मुझे खुद अपनी शादी की बात करने के लिए आना पड़ा, लेकिन मैं मजबूर हूँ क्योंकि मेरे माता पिता यहाँ नहीं रहते। नाना नानी को तो निखिल इतना पसंद आया कि उन्होंने फ़ौरन शादी के लिए हाँ कर दी, लेकिन मेरे दिल में अभी भी कहीं ना कहीं एक दर्द छुपा हुआ था, जिस वजह से मैंने शादी के लिए मना कर दिया। लेकिन नाना नानी ने मेरी कोई बात नहीं सुनी और मुझे समझाकर इस रिश्ते के लिए तैयार कर लिया। मेरी और निखिल की इस तरह से अचानक शादी हो गई, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। देखते ही देखते मेरी शादी का दिन आ गया और मैं दुल्हन बनकर निखिल के साथ उसके घर पर आ गई। यह सब कुछ मेरे सपने के जैसा था। इतने बड़े घर की मैं अकेली मालकिन, घर की सारी जिम्मेदारियां मुझ पर थी। सब कुछ अच्छा चल रहा था, पर किस्मत को मेरा अच्छा देखा नहीं गया। मैं भी सोच नहीं सकती थी कि मेरी ज़िंदगी में ऐसा भी मोड़ आएगा। एक रात जब हम खाना खा रहे थे, निखिल ने मुझसे कहा, दिव्या, कंपनी की तरफ से मुझे एक महीने की छुट्टी मिली है, क्यों ना हम मेरे माता पिता से मिल आए, तुम तो उनसे अब तक मिली नहीं हो। मैंने भी खुश होकर हामी भर दी। उन्होंने मुझे बताया कि वे गांव में रहते हैं और वो बहुत अच्छे हैं। मुझे पढ़ने लिखने का बहुत शौक़ था, इसीलिए उन्होंने बचपन में ही मुझे पढ़ने के लिए शहर भेज दिया था। मुझे भी बहुत वक्त हो गया है उनसे मिले हुए, लेकिन मेरी उनसे फ़ोन पर बात होती रहती है। हमारी शादी के बारे में भी उन्हें मैंने फ़ोन पर ही बताया था और वो सुनकर बहुत खुश हुए और अब वो हम दोनों को देखकर बहुत खुश हो जाएंगे। हम अगले ही दिन गांव के लिए निकल गए। मुझे नहीं पता था, मैं नहीं जानती थी कि ट्रेन का सफ़र कहाँ ख़त्म होगा। जैसे ही ट्रेन रुकी और हम ट्रेन से उतरे, मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और मुझे चक्कर आने लगे। निखिल ने मुझे संभाला और वही स्टेशन पर बिठा दिया। उसने मुझे जूस पिलाया और कहने लगा, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, हमें घर ही रुक जाना चाहिए था। मैंने कहा, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं ठीक हूँ। मैंने बहुत मुश्किल से खुद को समझाया। मैं और निखिल स्टेशन से गांव की तरफ बढ़े। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था, मानो जैसे मेरे पैर आगे बढ़ने को तैयार ही नहीं थे। जैसे जैसे हम निखिल के घर की तरफ जा रहे थे, मेरा दिल बहुत बेचैन हो रहा था। हम जैसे ही उसके घर के दरवाजे पर पहुँचे, डर की वजह से मेरे पसीने छूटने लगे। पता नहीं मेरी किस्मत मेरे साथ क्या खेल खेल रही थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। जैसे ही घर का दरवाज़ा खुला, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। सामने निखिल के पिता थे। मैंने जल्दी से अपना मुंह छुपा लिया और खांसने का नाटक करने लगी। निखिल ने मुझसे पूछा कि क्या हुआ। मैंने कहा कि कुछ नहीं, असल में मुझे बचपन से ही धूल मिट्टी से एलर्जी है और यहाँ गांव में धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए मुझे यहाँ अपना फेस कवर करके रखना पड़ेगा। निखिल बोले, चलो ठीक है, अंदर आओ। निखिल अपने माता पिता से मिलकर बहुत खुश थे। उन्होंने उसे गले लगा लिया और प्यार करने लगे। निखिल की माँ को देखकर मैं दंग रह गई। मैंने अपना चेहरा और अच्छे से ढक लिया। निखिल ने सबको मेरी एलर्जी के बारे में बता दिया। निखिल की बहन मुझे घूर घूर कर देख रही थी। निखिल अपने घर वालों से मिलकर बहुत खुश हो रहे थे, लेकिन मैं घबराए और सहमी हुई थी।
खाने के टेबल पर सब लोग हंसी मजाक कर रहे थे। इतने में ही निखिल ने पूछा कि सुनील कहाँ है? जब से मैं यहाँ आया हूँ वो मुझे नज़र ही नहीं आ रहा। ये सुनकर मुझे सदमा लगा और मेरे हाथ से खाने की प्लेट छूटकर नीचे गिर गई। निखिल के पिता ने बताया, सुनील कुछ काम से गांव के बाहर गया हुआ है, उसकी भी शादी हो गई है, कुछ दिन में वो वापस आ जाएगा। अपनी पत्नी को भी साथ लेकर गया है। खाना खाने के बाद मैं अपने कमरे में आ गई। मेरे अंदर अजीब सी बेचैनी हो रही थी। इतनी देर में किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। दरवाजे पर निखिल थे। मुझे अपने घर वालों के बारे में बताने लगे और घर वालों से मिलकर वो मुझे बहुत खुश लग रहे थे। पता नहीं मेरी किस्मत में आगे क्या लिखा था। मैं उनको कुछ बता भी नहीं सकती थी क्योंकि मैं निखिल को खोने से डरती थी। मैं सोच रही थी कि निखिल जब सब जान जाएंगे तो उसके बाद कहीं मुझे छोड़ ना दे। मैं ज़्यादातर अपने कमरे में ही रहती थी और सबको खास कर दिखाती ताकि सबको लगे मेरी तबीयत ख़राब है। सुनील भी आज वापस आने वाला था। यही सोच सोच कर मेरा दिल घबरा रहा था। मैं सदमे में थी। मैं अपने डरावने अतीत के बारे में सोच रही थी। मैं दिल ही दिल में उलझन में पड़ रही थी। जब सुनील के आने का समय हुआ तो मैं बुखार का बहाना कर कर अपने कमरे में लेट रही। सब लोग बहुत खुश थे। सुनील और उसकी पत्नी घर आ गए थे। वो सबसे मिले। निखिल ने उसे मेरे बारे में बताया और उसकी पत्नी मेरे कमरे में आई। मैं चादर ओढ़े लेटी हुई थी। मैंने उससे थोड़ी बात की। मुझे सुनील के सामने आने से डर लगता था। जब वो घर में नहीं होता था तो मैं अपना फेस कवर करके सब घर वालों के साथ रहती, लेकिन उसके आने से पहले ही मैं अपने कमरे में चली जाती। एक रोज़ मैं अपने कमरे में बैठी अपनी ज़िंदगी के ख़तरनाक अतीत के बारे में सोच रही थी और सुनील की पत्नी के बारे में सोच रही थी। इतने में निखिल आ गए और मुझसे पूछने लगे, तुम्हारी तबीयत अब कैसी है? मैंने कहा कि अब तो ठीक है, बस कुछ दिन की बात है, फिर मेरी एलर्जी ठीक हो जाएगी। वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, इसीलिए मेरी हर बात आंख बंद करके मान लेते। एक दिन निखिल मुझसे कहने लगे, सुनील मुझसे शिकायत कर रहा था, कह रहा था कि तुम बहुत अजीब हो, अपनी पत्नी को अपने भाई से अभी तक नहीं मिलाया। उनकी ये बात सुनकर तो मैं और ज़्यादा डरने लगी। मेरे अतीत का यूँ अचानक सामने आ जाना, किस्मत न जाने कौन सा खेल खेल रही थी। मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। पता नहीं किस्मत ने क्यों मुझे फिर यहाँ लाकर खड़ा कर दिया था। अब मैं गुमसुम और चुपचाप रहने लगी थी। मैं निखिल से कहती थी कि प्लीज़ यहाँ से वापस चले, यहाँ मेरा दम घुटने लगा है, यहाँ मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा बेचैनी होती है, मेरा दिल नहीं लगता, यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी। निखिल ये सब देखकर घबरा गए। सालों बाद कैसे मैं अपने होश खो बैठी थी। मैं बहुत मुश्किल से अपने आप को संभाल रही थी। एक दिन सुनील ने मेरा दरवाज़ा खटखटाया। मुझसे कहने लगा कि भाभी मैं अंदर आ जाऊं। मैं एकदम से घबरा गई और सोचने लगी कि पता नहीं अब मेरे साथ क्या होने वाला है। मेरे पसीने छूटने लगे। बिना कुछ सोचे मैं जल्दी से पीछे के दरवाजे से बाहर जाने लगी। मैं मास्क लगाना भी भूल गई। जैसे ही मैं दरवाजे पर पहुंची तो मेरी नंद ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे घर के अंदर ले लिया।
मैं अपना सिर झुकाए खड़ी थी। घर के बाकी लोग भी वहीं पर थे। ऐसा लग रहा था कि मैं एक मुजरिम हूँ। स्नेहा कहने लगी, अरे ये तो मेरे दोनों भाइयों की दुल्हन है, इसकी क्या वजह थी, ये जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। मैं किस्मत के हाथों मजबूर थी क्योंकि अब मेरा सच सबके सामने आने वाला था। निखिल ने कहा, ये क्या कह रही है, आखिर सच क्या है, इसकी बात का क्या मतलब है? मैं उनकी बात सुनते ही रोने लगी। मैं सुनील की तरफ देखने लगी। मैं सोच रही थी कि सुनील मेरी सफाई में सब कुछ सच बताएगा, लेकिन उसकी झुकी नज़र देखकर मैं समझ गई थी कि वो कुछ नहीं कहने वाला, क्योंकि उसका झुका सर और उसकी झुकी नज़रें इस बात को बयान कर रहे थे कि मेरा ही कसूर है। मैंने निखिल से कहा कि मैं इन सब की अकेली जिम्मेदार नहीं हूँ, ये लोग भी मेरे अतीत में जो कुछ हुआ है उसके कसूरवार है। वो कहने लगा कि तुम्हारा क्या मतलब है, ये सब क्या कह रही हो, आखिर ये सब कुछ क्या चल रहा है, मुझे कोई सच बताएगा? वो एकदम से गुस्से में चीख पड़ा। मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और सबके आगे हाथ जोड़कर कहने लगी, प्लीज़ आप मेरी शादी को बचा लो। मेरी गलती सिर्फ इतनी सी है कि मैं अपने अतीत को भूलकर आगे की ज़िंदगी में कदम रखा और निखिल से शादी कर ली। मुझे रोता बिलखता देखकर मेरी नन को मुझ पर तरस आ गया। वो मेरे पास आई और मुझे गले लगाकर दिलासा देने लगी और निखिल को मेरा सारा सच बताने लगी और कहने लगी कि ये लड़की सच कह रही है। सालों पहले जब हमने तुम्हें शहर भेज दिया था, हमारे माता पिता ने सुनील और उसकी बचपन में ही शादी तय कर दी थी। अक्सर लड़कियों के माता पिता अपने सर के बोझ को कम करने के लिए अपनी बेटी की शादी बचपन में ही कर देते थे। इस लड़की की और सुनील की बचपन में ही शादी कर दी गई थी, लेकिन जब बच्चे जवान हो जाते हैं तो वो इस बचपन की शादी को मानने से इनकार कर देते हैं। अगर उनके माता पिता उनसे ज़ोर ज़बरदस्ती करते तो वो तंग आकर घर छोड़कर चले जाते थे या फिर अपनी पत्नी को तलाक दे देते थे। वो बताने लगी कि इसी तरह सुनील और दिव्या के साथ भी किस्मत ने यही खेल खेला, इनका भी बचपन बर्बाद हो गया। सुनील को ये रिश्ता बिल्कुल पसंद नहीं था क्योंकि वो किसी और से प्यार करता था। जब समाज के डर से इन दोनों को शादी माननी पड़ी, सुनील हर रात अपना गुस्सा दिव्या पर निकालता, उसे मारता पीटता। उसे लगा शायद इसी वजह से दिव्या उसको तलाक दे देगी, पर हमारे यहाँ लड़कियाँ तलाक नहीं दिया करती थी, इसीलिए तंग आकर सुनील ने उसे घर से निकाल दिया। बेचारी किस्मत की मारी गांव वालों ने इसको ताने दे देकर इसका जीना हराम कर रखा था। यहाँ तक कि इसके खुद के घर वालों ने और रिश्तेदारों ने भी इसका साथ नहीं दिया और ये वापस हमारे घर आ गई। लेकिन हमने यहाँ भी इसको चैन से जीने नहीं दिया और कुछ दिन बाद सुनील ने सबको बता दिया कि इससे उसे कोई रिश्ता नहीं रखना और फिर हमने इस लड़की को यहाँ से धक्के मारकर घर से निकाल दिया। ये बेचारी दर दर की ठोकरें खाती रही। फिर मैंने निखिल को आकर सच बताया कि इसके बाद मेरी माँ ने मुझे नाना नानी के पास शहर में भेज दिया और मुझे अपनी कसम दी कि मैं अपने अतीत को भूलकर अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाऊँ और कभी भी सच को किसी के सामने नहीं बताऊँ। उन्हें उनकी इज्जत जाने का धोखा था। निखिल कहने लगा कि इतना बड़ा सच तुमने मुझसे छिपाया, ये सब लोग तुम्हारे गुनहगार हैं, लेकिन इसमें मेरा क्या कसूर था? मैंने तुमसे सच्चा प्यार किया और तुमने मुझे कुछ भी बताना ज़रूरी नहीं समझा। और तो और तुम मेरे भाई की पहली पत्नी हो, ये सब कुछ जानकर भी तुमने कैसे मेरे साथ शादी कर ली? तुम अपने साथ साथ मुझे भी इस पाप का भागीदार बना रही हो। जब तुम्हारी पहली शादी हो गई थी तो तुम मुझसे शादी कैसे कर सकती थी? ये सुनकर मैंने सुनील की तरफ देखा। इतनी देर में सुनील की पत्नी ने उसे ज़ोर से थप्पड़ मारा और कहा, ये सब क्या चल रहा है? तुमने मुझे धोखा दिया, धोखे से मेरे साथ तुमने शादी की, अब मैं तुम्हें डिवोर्स दे दूंगी। तभी मैं सुनील पर चिल्लाने लगी और उसे कहने लगी कि सुनील, अब तो सच बताओ, वरना मेरी और निखिल की तो छोड़ो, पर तुम्हारी मासूम पत्नी की ज़िंदगी भी बर्बाद हो जाएगी। अगर तुमने आज सबको सच नहीं बताया तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। मेरी नज़र सुनील पर जमी हुई थी। उसके माता पिता भी बहुत ज़्यादा शर्मिंदा थे। सुनील की पत्नी भी उसको पकड़कर झिंझोड़ रही थी। निखिल भी अपना सर पकड़कर बैठ गया। ऐसा लग रहा था जैसे कयामत टूट पड़ी हो। एक ही लड़की दो भाइयों की पत्नी कैसे हो सकती है? निखिल मेरे आगे हाथ जोड़कर कहने लगा कि प्लीज़ मुझे बताओ आगे का सच क्या है। तभी मेरी नंद कहने लगी कि निखिल भाई, सुनील गुनहगार है, इसने इसके साथ ये सब कुछ किया है और अब चुपचाप खड़ा है। निखिल ने गुस्से में सुनील को ज़ोर से थप्पड़ मारा। सुनील ज़मीन पर गिर गया और निखिल के पैर पकड़कर माफ़ी मांगने लगा और कहने लगा कि मैं ही दिव्या का कसूरवार हूँ। उसने बताया कि सालों पहले जब मैंने इसे घर से निकाल दिया था और जिससे मैं प्यार करता हूँ उससे दूसरी शादी करने का सोचा था, इसको डिवोर्स पेपर भिजवा दिए थे। अब ये मेरी पत्नी नहीं है, ये आपकी पत्नी है। इतने देर में मैं चक्कर खाकर ज़मीन पर गिर गई और बेहोश हो गई। कुछ देर बाद मुझे होश आया तो मुझे डॉक्टर की आवाज़ आई। वो सबको बता रही थी कि आप सभी इनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, ये प्रेग्नेंट है। मेरी आंखें खुल गई और ये सुनकर तो मेरी हालत और ज़्यादा ख़राब होने लगी। बस किस्मत ने हमारे साथ ये खेल खेला है। सुनील ने मेरे पैर पकड़कर माफ़ी मांगी और उसके माता पिता ने भी अपनी गलती का एहसास करके मुझसे माफ़ी मांगी। निखिल भी जान चुका था कि ये सब में मेरी कोई गलती नहीं, मैंने तो सिर्फ अपनी माँ की कसम की खातिर सब कुछ छुपाया था। मेरे और सुनील के बीच में अब कोई भी रिश्ता बाकी नहीं रहा था। सालों पहले ही मेरा और सुनील का डिवोर्स हो चुका था। मैंने भी सबको माफ़ करके अपना दिल साफ़ कर लिया। सुनील ने अपनी पत्नी से भी माफ़ी मांगी और उसने भी उसे माफ़ कर दिया। अब हम सब अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खुश थे। एक महीने बाद हम दोनों शहर आ गए। अब हम सब लोग हंसी खुशी रहने लगे थे। मैंने एक बेटे को जन्म दिया। निखिल ने अपने गांव जाकर सबको बहुत समझाया और गांव वालों की सोच बदलकर उनको अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई पर ध्यान देने को कहा। जब हमारे बच्चे बड़े हो गए तो हमने अपने बेटे और बेटी को देश से बाहर भेजकर पढ़ने के लिए भेज दिया।
पुराने और दकियानुसी रीति रिवाज इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद करके रख देते हैं। हम अपना अतीत कितना भी भूलना चाहें, एक दिन वो हमारे सामने आ ही जाता है, लेकिन किस्मत का लिखा कोई नहीं बदल सकता। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको कहानी अच्छी लगी हो। कहानी अच्छी लगने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसी कई दिलचस्प कहानियाँ सुनने के लिए आपकी कहानी सुनो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।